Hi friends, I am Doctor Suhel Dalal from Surat, Gujarat, working as an Ayurveda consultant since last nine years. Friends, आज मैं चाहता हूं कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा दो, दोस्तों के साथ, अपने फ्रेंड सर्कल के साथ ज़रूर से शेयर करिएगा। कोविड नाइन्टीन की ये सेकेंड लहर चालू है। फर्स्ट वेव जो था वो इतना घातक नहीं था, लेकिन सेकेंड वेव में ज़्यादा से ज़्यादा लोग, मतलब पिछली बार की कंपैरिजन में चार गुना ज़्यादा लोग इस बीमारी से अफेक्ट हो रहे हैं। पिछली बार की जो बीमारी थी उसमें जो symptoms थे, जो लक्षण थे, सरदर्द होना, बुखार आना और सर्दी खांसी होना, इस बार का जो वायरस में परिवर्तन आया है उसके लक्षण भी थोड़े बदल चुके हैं। जैसे कि कुछ लोगों को बुखार या सर्दी खांसी या टेस्ट या स्मेल का जाना, ये लक्षण नहीं दिखते हैं, लेकिन मोर कॉमनली दो लक्षण देखे जा रहे हैं। एक बहुत ज़्यादा बदन दर्द होना और दूसरा वीकनेस आना। अगर ये दो लक्षण आए हैं तो भी हम कोविड नाइन्टीन से पॉजिटिव हो सकते हैं। सेकेंड वेव इतनी खतरनाक है कि पिछली बार से चार गुना ज़्यादा लोग इस इस बार अफेक्ट हो रहे हैं। हॉस्पिटल्स की ऐसी हालत है कि कहीं भी बड़े शहरों की हॉस्पिटल में बेड नहीं है। मेडिसिन्स और इंजेक्शन्स की ऐसी हालत है कि लोग दो दो किलोमीटर लंबी लाइन में खड़े हैं, लेकिन इंजेक्शन्स और मेडिसिन्स अवेलेबल नहीं है। फ्रेंड्स, करें तो क्या करें? एलोपैथी में एजिथ्रोमाइसिन, इवरमेक्टिन, डॉक्सीसाइक्लिन, फेबिफ्लू, रेमडेसिविर ऐसी दवाइयाँ कोविड नाइन्टीन को कोविड नाइन्टीन को ट्रीट करने में यूज़ हो रही है, लेकिन ये दवाइयाँ भी हंड्रेड परसेंट वायरस के सामने काम करने के लिए कारगर साबित नहीं हुई है। उसमें भी कुछ मेडिसिन्स काम करती हैं कुछ पेशेंट्स में, कुछ पेशेंट्स में कुछ मेडिसिन्स काम नहीं करती हैं। ऐसे वक्त में हमें क्या करना चाहिए जब हमारे हमारी फैमिली में से या हमारे आसपास में से, हमारे रिलेटिव में से जिन लोगों को ये इन्फेक्शन हुआ है, वैसे लोगों को हॉस्पिटल में एडमिट होने के लिए बेड नहीं मिल रहा है, वेंटिलेटर्स की ज़रूरत है, वेंटिलेटर नहीं मिल रहा है और लोग जो है वो सुविधा ना मिलने की वजह से मर रहे हैं। काफ़ी सारे लोगों की डेथ के बारे में हम रोज़ सुन रहे हैं। हमारे रिलेटिव में से भी काफ़ी लोग गए हैं और हमारे आसपास में से भी काफ़ी लोग गए हैं। तो फ्रेंड्स, इस महामारी के वक्त में हमें क्या करना चाहिए और आयुर्वेद हमें इस महामारी के वक्त में कैसे जीवंत रख सकता है? आयुर्वेद हज़ारों साल पुराना साइंस है। आयुर्वेद में इस एपिडेमिक के बारे में स्पेशली कहा गया है, इसे जनपदोध्वंस कहा जाता है, मतलब एपिडेमिक। एपिडेमिक कोई भी हो उसमें हमें हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रोंग रखना पड़ता है। स्पेशली अगर हम एलोपैथिक में भी देखें तो जो जिंक और विटामिन सी के सप्लीमेंट्स दिए जा रहे हैं वो आपकी इम्यून सिस्टम को एनहांस करके ही आपको ठीक कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आयुर्वेद में कुछ ऐसे इम्यून बूस्टर बताए गए हैं कि जिसका हम सेवन कर सकते हैं। सबसे पहले ये जो मंथ चल रहा है मार्च और अप्रैल, इसे आयुर्वेद में वसंत ऋतु कहा जाता है।
वसंत ऋतु में नेचुरली कफ का प्रकोप होता है, मतलब जितने भी वायरल डिसऑर्डर्स होते हैं ये वसंत ऋतु में ज़्यादा होते हैं, क्योंकि वसंत ऋतु में कफ बढ़ता है। जो आगे की विंटर सीजन में हमारे शरीर में जमा हुआ कफ है वो वसंत ऋतु में बढ़ता है और ये बढ़ा हुआ जो कफ है ये वायरस को अट्रैक्ट करता है। स्पेशली कोविड नाइन्टीन वायरस इसी सीज़न में, ये सीज़न में बढ़ा है, उसका रीज़न यही है कि ये वसंत ऋतु चल रहा है। जैसे वसंत ऋतु खत्म होगा और मई का फर्स्ट वीक सेकंड वीक आएगा तो होपफुली ये Viral infection भी धीरे धीरे कम होता जाएगा। लेकिन तब तक हम अपने आप को कैसे बचाएं, अपनी इम्यूनिटी को कैसे स्ट्रॉन्ग रखें और अपने परिवार का कैसे हम बचाव करें, वो ज़रूरी है। सबसे पहले हमें एक चीज़ करनी है, स्टीम लेना है। जब भी आप घर से बाहर निकले या घर में वापस आए, दिन में दो बार आप स्टीम लीजिए। पानी में अजवाइन और सौंठ डाल के कम से कम पाँच मिनट आप स्टीम लीजिए। पंद्रह बार नाक से अंदर खींच के मुंह से छोड़ना है और पंद्रह बार मुंह से लेके नाक से छोड़ना है। इस तरह से हमें स्टीम लेना है। दूसरा, गर्म पानी में नमक डाल के उसके गार्गल सुबह में एक बार और शाम को एक बार, दिन में दो बार करने हैं। तीसरा, अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग रखने के लिए आपको मैं चार चीज़ें बता रहा हूँ, इसका काढ़ा आपको घर में रोज़ पीना है। गिलोय, जिसको गुजराती में गड़ो कहते हैं, उसको गुड़ूची भी कहा जाता है। गिलोय का एक टुकड़ा या आधी चम्मच पाउडर, उसके साथ साथ हल्दी आधी चम्मच या उससे भी कम ले सकते हैं। तीसरा, तुलसी के पत्ते पाँच से दस और चौथा सौंठ पाउडर एक चौथाई चम्मच। उसको एक कप पानी में उबाल के आप आधा कप करके दिन में एक बार सुबह में पिए। ये काढ़ा आपके सामने हमने बना के रखा है। इस तरीके के काढ़े का सेवन आप दिन में एक बार करिए, यकीन मानिए ये बहुत अच्छा है आपकी इम्यूनिटी के लिए, आपकी इम्यूनिटी को बेहतरीन तरीके से बूस्ट करेगा। अगर आप घर पे ऐसा काढ़ा नहीं बनाना चाहते तो आप आपके नज़दीकी आयुर्वेदिक डॉक्टर से संपर्क करके इस प्रकार से कोई भी काढ़ा आप ले सकते हैं। ये हमारा संजीवनी काढ़ा है, जिसमें हमने तेरह आयुर्वेदिक औषधियों का समन्वय करके एक फॉर्मुलेशन तैयार किया है, जिसे हम इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए यूज़ कर रहे हैं। एंटीवायरल एक्टिविटी प्रोवाइड करता है ये। तो ये हमारा एक काढ़े की बात हुई। दूसरा, कुछ आयुर्वेदिक मेडिसिन्स मैं आपको यहाँ पे सजेस्ट करना चाहता हूँ कि जो मेडिसिन्स आप अपने घर में रखिए, अगर आपको symptoms दिखते हैं, जो symptoms मैंने आपको बताए, जैसे बदन दर्द होना, कमज़ोरी लगना, बुखार आना, पेट दर्द होके हल्के दस्त होना, सर्दी खांसी या बुखार आना, ये लक्षण अगर आपको दिखते हैं तो आप तुरंत ही इनमें से जो मेडिसिन्स मैं आपको बता रहा हूँ, ये आयुर्वेदिक दवाइयों का सेवन पाँच से सात दिन करके आप बिल्कुल ठीक हो सकते हैं। तो सबसे पहले जिन लोगों को फीवर और वीकनेस लगता है उन लोगों को सुदर्शन घनवटी या महासुदर्शन घनवटी की दो दो गोली सुबह शाम लेनी है। उसके साथ साथ सप्तपर्ण घनवटी, इसकी दो दो गोली सुबह शाम आपको लेनी है।
जिन लोगों को सर्दी खांसी के symptoms भी साथ में दिखते हैं और बदन दर्द भी रहता है, उन लोगों को सीतोपलादी टैबलेट दो दो गोली सुबह शाम, त्रिभुवन कीर्ति रस दो दो गोली सुबह शाम और लक्ष्मी विलास रस की दो दो गोली सुबह शाम लेनी है। उसके अलावा जिन लोगों का कोविड नाइन्टीन टेस्ट पॉजिटिव आता है, उन लोगों को इन दवाइयों के साथ साथ कुछ काढ़ा मैं आपको बता रहा हूँ, दशमूल काढ़ा, भारंगियादि काढ़ा, पथ्यादि काढ़ा और कड़ू कड़ियातू। इसमें से एक, दो, तीन या चार जितना भी आपको मिले वो आपके घर पे आप या तो उसका एक्सट्रैक्ट फॉर्म में, पाउडर फॉर्म में ले आइए या उसका लिक्विड फॉर्म भी तैयार मिलता है उसको आप ले आइए। अगर काढ़े के फॉर्म में आप बनाना चाहते हैं एक्सट्रैक्ट में से, तो ये चारों चीज़ों में से एक एक चम्मच लेकर उसे दो ग्लास पानी में उबाल के आधा ग्लास पानी जब बचता है तब उसको छान के खाली पेट सुबह उसका सेवन करें। अगर आप लिक्विड फॉर्म में लेके आते हैं तो ये सभी में से आप दो दो चम्मच लीजिए और उसको एक कप पानी में मिक्स करके चारों चार में से दो दो चम्मच लेके एक कप पानी में उसको मिक्स करके उसका सेवन सुबह खाली पेट कम से कम आठ दिन तक करिए। उसके अलावा जो मैंने आपको बदन दर्द के लिए और सर्दी खांसी के लिए जो दवाइयाँ बताई उसका सेवन भी सुबह शाम खाना खाने के बाद ये काढ़े के साथ कंटिन्यूस सात दिन करने से आप कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव है तो आपका रिपोर्ट नेगेटिव हो सकता है। जिन लोगों का ऑक्सीजन सैचुरेशन डाउन होता है वैसे लोगों के लिए आयुर्वेद की दो दवाइयां मैं आपको सजेस्ट करता हूं। एक श्वास कास चिंतामणि रस और दूसरा है सुवर्ण वसंत मालिनी रस। सुवर्ण वसंत मालिनी रस सुबह शाम एक एक गोली लेना है और श्वास कास चिंतामणि रस जो है वो आपकी जीभ के नीचे रख के आपको उसको उसका पाउडर करके जीभ के नीचे सबलिंगुअल रख देना है, सुबह शाम एक एक गोली लेना है। ये दवाइयों का सेवन करने से ऑक्सीजन लेवल आपका बूस्ट हो सकता है। फ्रेंड्स, मैंने पिछले एक साल के पेंडेमिक सीजन में यहाँ पे अपने क्लिनिक पे दो हज़ार से ज़्यादा कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव पेशेंट्स की ट्रीटमेंट की है और उन पेशेंट्स को हमने इन्हीं दवाइयों से ठीक किया है जो दवाइयाँ मैंने आपको सजेस्ट की है। फिर भी आप अगर कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव होते हैं और आप आयुर्वेद से अपना इलाज करना चाहते हैं तो आप हमसे या अपने नज़दीकी आयुर्वेदिक डॉक्टर से संपर्क करके इनमें से कोई भी दवाइयाँ जो मैंने आपको सजेस्ट करी हैं उनका सेवन करके अपने और अपने परिवार के लोगों की जान बचाइए। दोस्तों, कोई भी आयुर्वेदिक दवाई का सेवन करने से पहले एक बार अपने आयुर्वेदिक डॉक्टर से हमेशा संपर्क करना ज़रूरी है। फ्रेंड्स, मैं आशा रखता हूँ कि आज का ये मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, आज की इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो आप तक इसको ना रखें, इसे अपने परिवारजनों, अपने स्नेहीजनों तक जरूर से पहुंचाएं। धन्यवाद।